Hello everybody, welcome to Mystic World 1111। ये आप लोगों की quick energy update है और आज हमारा quick energy update में टॉपिक ये है कि आपके पर्सन आपको क्या इम्पॉर्टेंट मैसेज देना चाहते हैं इस वक्त। सो रिगार्डलेस आपकी क्या सिचुएशन है, ये रीडिंग सबके लिए ओपन है। सो, आपके पर्सन इस वक्त आपको क्या इम्पॉर्टेंट मैसेज देना चाहते हैं, बहुत ज़रूरी मैसेज क्या देना चाहते हैं, आपसे क्या कहना चाहते हैं। ओके, सो पहला हमारे पास कार्ड आ गया है नाइन ऑफ सोर्ड्स, फिर है हमारे पास page of cups, two of pentacles, six of swords, five of swords, then we have the tower, okay, king of swords, okay, then we have king of wands. So bottom of the deck पर ओवरऑल एनर्जी है queen of wands. Wow, so king और क्वीन दोनों हैं। सो पहला मैसेज ये इंसान आपको ये देना चाहते हैं कि आप उनका परफेक्ट मैच हैं, आप उनकी क्वीन हैं या किंग हैं, बट राइट now आप दोनों के दरमियान बिल्कुल भी चीज़ें ठीक नहीं हैं, बिल्कुल भी बैलेंस नहीं, चीज़ें बिल्कुल अपसाइड डाउन हैं, क्योंकि काफ़ी हैवी एनर्जी फील हो रही है। Libra, Gemini, Aquarius, air sign बहुत ज़्यादा है, एरीज, लियो, सैजिटेरियस, फायर बहुत ज़्यादा है। सो इम्पॉर्टेंट मैसेज ये इंसान आपको क्या देना चाहते हैं इस वक्त, वो आपको ये बताना चाहते हैं कि वो बहुत ज़्यादा स्ट्रेस्ड आउट हैं, वो बहुत ज़्यादा परेशान हैं, बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम्स उनकी ज़िंदगी में चल रहे हैं। They really want you to understand, they really want you to be patient. ये इंसान आपके साथ लड़ना नहीं चाहते, ये इंसान आपके साथ बहस नहीं करना चाहते, ये इंसान पास्ट को भुलाना चाहते हैं, ये इंसान ज़िंदगी में बैलेंस लेकर आना चाहते हैं and they really want you to know that. ये इंसान आपको ये कहना चाहते हैं कि वो आपसे बदला नहीं लेना चाहते, वो रिवेंजफुल नहीं हैं। आ, वो आपको ये बताना चाहते हैं कि वो जानबूझकर आपको हर्ट नहीं कर रहे हैं। आ, इस वक्त जो भी हो रहा है डिवाइन प्लान के मुताबिक हो रहा है, ये इंसान आपसे ये कहना चाहते हैं। और ये आपसे ये कहना चाहते हैं कि जो भी हुआ वो उन्होंने जानबूझकर नहीं किया। आ, वो भी बहुत ज़्यादा परेशान हैं आप लोगों के दरमियान जो भी सिचुएशन हुई है उसकी वजह से। ये इंसान आपसे दोस्ती दोबारा करना चाहते हैं, सुलह करना चाहते हैं, but it will take some time. So ये इंसान आपसे टाइम मांगना चाहते हैं। ये इंसान आपसे ये कहना चाहते हैं कि थोड़ा सा डस्ट को सेटल होने दीजिए, अपने आप को हील करें, वो भी हील करना चाहते हैं जो भी हुआ उसे। और वो आपको बताना चाहते हैं कि उनकी ज़िंदगी में भी इस वक्त बहुत कुछ चल रहा है। ये इंसान आपसे ये कहना चाहते हैं कि शायद उनके ज़ुबान पर कभी भी आ, ये ना आए कि they are sorry, but they are sorry. ये इंसान आपसे अपोलोजाइज़ करना चाहते हैं। ये बहुत इंपॉर्टेंट मैसेज है उनकी तरफ से आपके लिए कि वो माफ़ी मांगना चाहते हैं आपसे जो भी हुआ उसके लिए, बट मे बी वो थ्री डी में नहीं मांग पा रहे बिकॉज उनकी ईगो उनको रोक रही है। आई डू फील कि they have a big big ego, king of swords, king of wands. So वो ये कह रहे हैं आपसे कि दे नो कि वो समटाइम्स बहुत ज़्यादा स्टबन हो जाते हैं, सेल्फिश हो जाते हैं, but they really want you to forgive them. वो चाहते हैं कि आप उन्हें माफ़ कर दें। ये इंसान आपको ये इंपॉर्टेंट मैसेज देना चाहते हैं। आ, वो आपसे ये कहना चाहते हैं कि दे नो कि वो बहुत ज़्यादा एक्सप्रेसिव नहीं है और कभी-कभार बहुत ज़्यादा कोल्ड होते हैं आपके साथ, उन्हें नहीं इमोशनली कनेक्ट करना आता कभी-कभार आपके साथ, बट दे रियली होप कि आप उन्हें अंडरस्टैंड करेंगे, क्योंकि आपने हमेशा उन्हें बहुत ज़्यादा अंडरस्टैंड किया है और आप अब भी अंडरस्टैंड करेंगे कि वो जानबूझकर आपके साथ कोल्ड नहीं होते, वो जानबूझकर आपको हर्ट नहीं करते हैं। वो भी बहुत ज़्यादा परेशान हैं, उन्हें बहुत ज़्यादा दुख है जो भी आप लोगों के दरमियान हुआ, और वो माफ़ी दिल से आपसे मांगना चाहते हैं, बट वो शायद कर नहीं पा रहे हैं, वो एक नेक्स्ट स्टेप आगे आ, ले नहीं पा रहे हैं जो आप चाहते हैं कि वो लें। So they really want you to forgive them. और वो आपको ये भी बताना चाहते हैं कि वो स्टिल आप में बहुत ज़्यादा इंटरेस्टेड हैं, आ, वो स्टिल आपको अपने काउंटर पार्ट के तौर पर देखते हैं, वो स्टिल इस कनेक्शन पर इन्वेस्ट करना चाहते हैं, but they really need some time. I feel कि ये इंसान आपसे टाइम मांगना चाहते हैं, दे रियली वांट टाइम। वो चाहते हैं कि आप थोड़ा सा वक्त उन्हें और दे दें। एंड I know कि आप में से कुछ लोग ये कहेंगे कि और कितना वक्त, बट स्टिल ये इंसान थोड़ा सा वक्त और चाहते हैं आपसे। सो ये उनकी तरफ से इम्पॉर्टेंट मैसेज है। um, वो आपसे अपोलोजाइज़ करना चाहते हैं अपने बिहेवियर के लिए, अपने कोल्ड बिहेवियर के लिए, और वो आपको ये बताना चाहते हैं कि दे नो कि आप ये डिज़र्व नहीं करते, आप बहुत ज़्यादा डिज़र्व करते हैं, but they really need some time. और वो बहुत ज़्यादा वरिड हैं, बहुत ज़्यादा परेशान हैं। सो ये आप लोगों की quick energy update थी। कुछ भी आपके लिए हेल्पफुल रहा मुझे ज़रूर बताइएगा कमेंट सेक्शन में। I will see you in my next video. Till then, love you lots, bye bye.